हलो फ्रेंट्स, वेलकम टो माई चैनल, किचन तरका मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो फ्रेंट्स, होली आने वाली है, होली में गुझिया बनाना तो ज़रूरी होता है गुझिया के बगेर होली का मजा ही नहीं आता तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल मावा गुजिया की रेसिपी और इस पर चाशनी भी लगाएंगे चाशनी वाली गुजिया बनाएंगे हम तो इसकी रेसिपी चलिए स्टार्ट करते हैं तो मावा गुजिया बनाने के लिए यहां पर हम ले लेंगे पहले लिए हमने एक कप मैदा और साथी में आदा कप और तो यह टोटल मिला कर हो गए डेड़ कप मैदा यह करीबन 200-500 ग्राम के बीच मैदा है और अब हम इसमें डाल देंगे एक चुठकी करीब नमक जो नमक है वैसे तो गुजिया मीठी होती है लेकिन आमक जो डालेंगे अर अब हम इसमें डालेंगे चार चमच करीब देसी ही वैसे तो इसमें ओईल का भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन देसी ही गुजिया में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है और यह देसी ही को डाल कर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगा हाथों से कि इसको हमने कंटीन्यू हाथ से दोनों हाथों से मसल मसल का ऐसे रब कर लिया है और रब करके इसमें सारा जो कोईल था हमने डाला था वह इसमें मिक्स हो चुका अच्छे से और हाथ में आप ऐसे लीजिए और एक लड्डू बना कर देखिए यह आराम से इसली बंद रहा है तो मतलब इसमें जो मॉमिन है वह बिल्कुल सही है अगर यह आपकी मैदा जो है अलग अलग भी खर रही है ऐसे बांधने पर भी अलग अलग भी खर रही है तो आप इसमें थोड़ा सा मॉमिन और ढाल सकते हैं कि और मिक्स करने के बात हम अमने यह लिया है नॉर्मल पानी और थोड़ा-थोड़ा पानी इसमे लेगा और इसके τοा कशी कि अधाल त्यार हो तॉड्त निया है 360 बढूँ रबाइल के ली फिए बैया है सद्ट जाने के Скnyt शिए असमुर्ड आजा प्रेस्ट तब तक हम इसके अंदर की फिलिंग बनाने के लिए सबसे पहले ग्यास पर एक कढ़ाई रखें और कढ़ाई में डाले आदा चम्मच ये दो चार वून देसी गी और उस देसी गी को डालकर इस कढ़ाई को अच्छे से स्प्रेट कर लेजेए और कढ़ाई हलके सी गरम होते ही इसमें डालिए दो चम्मच कटा हुआ बादाम के छोटे-छोटे पीस दो चम्मच काजू के कटे हुए बारिक पीस दो चम्मच चिरोंजी दाना ये सारे ट्राइब पूट जालकर इसको कंटीनिय चलाते हुए रोस्ट कर लीजिए और चाहें तो आप इसमें नारियल के बुरादे को भी आड़ कर सकते हैं काफी लोगों को भी बहुत पसंद होता है तो आप इसमें आड़ कर सकते हैं लेकिन मैंने इसमें जो है नारियल का बुरादा नहीं डाले है तो हमारी जो अच्छे से भून गई है और हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कंटीनियूस को चलाएंगे और इसको एक प्लेट में निकल लेंगे यह प्लेट में और वापस से वही कड़ाई को साफ करकर गैस पर रख दिया है अब इसमें डालेंगे मावा यह मैंने 200 ग्राम करीब ले लिया और इसको मैंने लिया ग्रेटर से ग्रेट करके लिया है क्योंकि ग्रेट करके अगर हम इसमावा को भूनेंगे तो यह सारी तरफ से इक्वाली जल्दी से भून जाएगा और लो गैस पर इसको कंटीनियू चलाते होई पकाएं अगर हम इस मावा को अच्छे से भून लेंगे तो मॉइस्ट्र उसमें से निकल जाएगा और हमारी गुजिया जो है 15-20 दिन तक भी खराब नहीं होगी तो प्रिंस हमारा मावा जो है वह अच्छे से भून चुका है और देखिए इस में से जो है ओईल भी अलग होना स्टार्ट होगी है अब ग्यास कपले में ओफ कर दिया हमने और इसको ठंडा हो ले देंगे और साथी में इसमें दो चमच किश्मी शैट कर देंगे और यह सब आट करके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे अपयुआ होहगी है और इसमें डाल देंगे एक कप पूरा यह एक कटोरी के घ्राइब सकते है और इसको डाल कर भी अच्छे से में सबढेंगे डालेगे साथी में डालेंगे यहाрगे इलाइची पाउडर से जो है कुश्बू बहुत प्यारी आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए याद रखें जो आप चीनी का पाउडर डाल रहे हैं या फिर बूरा डाल रहे हैं जो भी आप मीठे के लिए इसमें अड़ कर रहे हैं उसको अच्छे से ठंडा होने के बादरी डालें गरम में ना डालें नहीं तो जो है हाँ हो हे अच्偈 हो सको अच्छों कर लिया है अब हम तरो के लिए चार्शनी बनाना है तो एक कड़ाई को गरम करना रख दिया और हम डालेंगे 1 तहाच्छीनी के साथ डालेंगे आधा कप पाणि के आधा कप पानी इसमें एड कर दिया और इसके अच्क से चाषणी बना कर तयार कर लिए वहाँ जाद़ा गाड़ी या पतली जाषणी नहीं बनानी है ना एक तार की ना दो तार की चिपा होना जरूरी है बस हमारी जो चाषणी है वो ब आप इसमें हम डाल देते हैं थोड़े से लैची के स्टेम्स और इसको डालके मिक्स करके और ड़की छोड़ेंगे तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं अपनी गुजिया के लिए जो हमने फिलिंग बनाई वह भी तैयार हो गई है और गुजिया के लिए चाशने भी तैयार हो गई है अब हम च्पर लेते हैं हमारा जो आटा है उसको हमने कवर करके रखा था यह आटा जो है यह इसको मसल लिया और देखी यह आटा बिल्कुल सौफ्ट हुचुका है अब इसमें से छोटी-छोटी सी लोईयां थोड़कर तयार कर लिए पूड़ी के बरावर की, अब थोड़ी सी लोईयां बना कर तयार कर लिए हैं, और पाकी का आटा उसको अच्छे से कवर करके रख दींगे, और फिर हम इसको बेलनाय स्टार्ट करते हैं, अब एक जो पूड़ी बनाते हैं, थोड़ी पतली होती है, जो गुजिया की लोग पूड़ी थी हमने बेल लिए और बेलने के बाद इसको एक सार हमारी गुजिया बने बिल्कुल सारी एक्वली साइज की बने, उसके लिए कटोरी लेकर कटोरी से उसका राउंड शेप में कट कर हमारी कुजिया की लोग बिल्कुल राउंड शेप में कट हो गई है और अब कुजिया को चिपकाने के लिए जो हम इसको फिलिंग भरके इसको चिपकाएंगे उसके लिए एक चम्मच मैदा लीजे कटोरी में और इस तरह इसका एक गारा सा गोल बनाकर तयार कर लिए और उसके बाद जो हमने गोल बनाया था उसको ऐसे साइड में लगा दें और अब इसको बंद करते प्रेस कर दें यहां पर आपस में इसको सारी तरफ से राउंड करके चिपका दें यह जो हम बना रहे हैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल बना रहे हैं तो हम इसमें खाचे का यूज नहीं करेंगे हाथ से ही इसको गूत कर त्यार करेंगे पहले आप इसको ऐसे करके चिपका ले और उसके बाद हम इसको गूतना स्टार्ट करेंगे तो बिल्कुल साइट से कॉर्णर से लीजिए और एक स्टेप लेकर इसको ऐसे दबा दीजिए और उसको दबाने के बाद नेक्स से उठाईए और फिर इसको ऐसे दबा दीजिए फिर जहां से हमने दबाया वहीं पर फिंगर रखकर इसको ऐसे दबा दीजिए ऐसे ऐसे और फिर ऐसे फिर ऐसे इसको continue ऐसे ही तोनों अंग उठों से प्रेस करते हुए फोल्ड करते जाहिए तो जो डिजाइन है बिल्कुल हलवाई स्टाइल डिजाइन बनेगा हमारी गुजिया का एक तो बारी में काफी अची फिनिशिंग नहीं आपाती है लेकिन थोड़ा सा आप ट्राय करेंगे दो से चार गुजिया के बाद आपका जो डिजाइन है बिल्कुल पर्फेक्ट आने लगे जैसे मेरा भी अभी डिजाइन बिल्कुल पर्फेक्ट नहीं आया है क्योंकि जो तो हम गुजिया के लिए बूल जाते हैं कि इसको कैसे करना है तो तैकि हमारी जो गुजिया है वो हमने बूल कर त्यार कर लिए में आपर घचा लिए घु उपर का वो सूखे का नहीं तरह से हम सारी जो गुजिया उनको बेल कर तयार कर लेंगे और गूत लेंगे और अगर आपको गूतने में थोड़ी सी परिशानी हो रही है तो बाजार में इस तरीके के खाचे आते हैं आप उससे भी गुजियों को डिजाइन दे सकते हैं चममत से इसमें लगा देंगे फिलिंग यह बहुत ही एजी तरीका है और चंदी भी बन जाती है ऐसे गुजियों तो आप ऐसे भी बना सकते हैं और हमने इसका पेस्ट बनाया था मेंदा का उसको चारो तरफ से इसको ऐसे लगा देंगे और गुजिया को बंद कर देंगे तो लीजिया हमारी ये गुजिया मशीन वाली भी जो हमने सांचे से बनाई है ये गुजिया भी आसानी से तयार हो गई अधर सा डिजाइन बन गया है मैं एक तरीका और बताती हूं आपको वह भी बहुत आसान तरीका है पहले पूड़ी लीजिये उसको बेल अधर उसके बाद इसको कुट विसे राउंड्स हैप में कट कर लीजिया जो पूड़ी को राउंड शेप में कट कर लिया है और अब आप इसमें लगा दीजिये फिलिंघ फिलिंग को इसमें भर कर और इसको जो हमने गोल बनाया था उसको साइड में लगा दीजिए और इसको अब प्रास कर दीजिए अब प्रास करने के बाद एक फोक लीजिए और फोक से उस पर ऐसे दबा दबा कर डिसाइन बना दीजिए यह भी बन गया काफी अच्छा असुंदर डिजाइन तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं और आप किसी भी तरीके से इनको पटावच से सबको बेल कर और बनाकर तयार कर लेज़े फिर हम इनको तलेंगे तो फ्रेंट्स कुजिया को तलने के लिए हमने कड़ाई में रिफाइंड ओयल ले लिया है आप चाहें तो वनस्पती गी किसी में भी इसको बना सकते हैं मैंने इसके लिए रिफाइंड ओयल का यूज किया है और अब हम इसमें गुजिया जो है हमारी तेल गरम होते ही जब जाए को डालते टाम आप इस बात का याद रखें कि आप ज़्ची से काफी सारी हो सके जितनी आसके कटाई में उतनी गुजिया डालें दो या तीन या चार डालकर नातलें क्योंकि उससे गुजिया के ऊपर गरम तेल होने के विज़ जो चोटे से बढबल जाते हैं जो यह को थोड़े सी पलेट्ने में भी पलेट्णी नि जाती हैं फूल जाते हैं जो साइट से तो न को आप जो है को नी से करके Cさ किसे दबाखर दूसरी साइट से से शेख लें नहीं कच्या वाईट वाइट से अच्छी निगेगी और oxyajaj от प्राइब हो रही है अच्छा सब्सक्राइब दूसरी के इस पर जो ने चाशनी बनाई थी उसको गरम करने रख देंगे क्योंकि जब यह गुजिया निकलेंगी तो हमें हैं टू है तो फ्रेंट्स देखिए हमारी जो गुजिया है कितनी गोल्डन कलर की कितनी प्यारी प्या एक एक करके चाशनी में डिप कर देंगे और थोड़े इसके ओपर भी चाशनी डाल देंगे तो हमने जो गुजिया को सारी चाशनी में डिप कर लिया है अब हम एक एक करके इनको सबको प्लेट में निकाल लेंगे तो फ्रेंट्स लीजिए हमने अपनी मावा गुजिया को जो है प्लेट में सर्व कर लिया ट्रे में और देखें मेरी मावा गुजिया कितनी अच्छी लग रही है और मैं आपको एक गुजिया तोड़ कर दिखाती हूं यह अंदर तक किती बढ़िया बनी है इसमें जो चाश को चाशनी में डिप किया था काफी देर तक तो इसलिए के काफी सॉफ्ट और खस्ता बनी है तो फ्रेंट्स अगर आपको यह उजिया की रसिपी पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली और फ्रें खरीन देने में विजशما करें में बड़ित भेनो जापको यह झाल कॉपको यहारा हमनरे की रहूत है